Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कर, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में प्रेजेंट करने वाले हैं अब की बार रेलवे पर। जी हाँ दोस्तों, ये हमारा टैगलाइन है इस बार रेलवे पर। तो मैं बता दूं, जिस कैंडिडेट ने आरआरबी जेई का फॉर्म भरा है, एनटीपीसी का फॉर्म भरा है या फिर ग्रुप डी का फॉर्म भरा है, तो उस से रिलेटेड अक्सर जो रेलवे में बार बार उस तरह रेलवे से रिलेटेड जो क्वेश्चन आपको आना चाहिए, जो क्वेश्चन हर रेलवे एग्जाम में पूछा जाता है, जो कि हंड्रेड परसेंट ये प्रश्न पूछे गए हैं, वो प्रश्न मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। क्वेश्चन नंबर आपका टोटल इस बार पंद्रह रहने वाला है। टाइम थोड़ी सी कम थी इसलिए मैंने टोटल पंद्रह क्वेश्चन रहा, लेकिन इसको डिसाइड करके आप सबको बताना है। जो रेलवे से महत्वपूर्ण चीज़ें क्वेश्चन आती है बार बार, वही चीज़ें मैं इस सेशन में लाया करूंगा और आपको कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगता है, ताकि मैं अगला बार जब मैं आपको सेशन लाऊँ तो जम दमदार होनी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, बने रहिए इस वीडियो में। जिसको इस बार रेलवे यानी रेलवे में जॉब करना है, इस बार रेलवे पार करना है, वो इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक पूरा क्वेश्चन रिलेटेड शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और वीडियो को शेयर जरूर कर दें। और एक बात फ्रेंड्स, अगर आप पहली बार इस चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। मैं बता दूं, इस चैनल पे रेलवे से रिलेटेड पल पल की अपडेट इस चैनल पे दी जा रही है। और इस चैनल को, जिस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है अपने दोस्तों तक जिसने ग्रुप डी, एनटीपीसी या फिर रेलवे से संबंधित किसी भी गवर्नमेंट जॉब में जो फॉर्म फिलअप किया है। अदर सोशल नेटवर्क मीडिया पे फॉलो भी कर सकते हैं, कुछ भी क्वेरी से रिलेटेड हो कमेंट करके अपना Feedback दे सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहीं पे आपके बता देता हूँ, फर्स्ट नंबर में आपका जो लिखा भारतीय रेल एशिया में सबसे बड़ी तथा विश्व में यानी वर्ल्ड में दूसरी सबसे बड़ी रेल व्यवस्था है यानी प्रोग्राम है। भारतीय रेल का मूल मंत्र जो आपका टैगलाइन है वो सुरक्षा, संरक्षा एवं समय पालन है आपका। अब पहला क्वेश्चन की बात करें हम तो, तो आप सब देख सकते हैं क्वेश्चन लिखा भारत में सर्वप्रथम रेल कब चली थी। तो आपको बताना भारत में सर्वप्रथम रेल कब चली थी, बारह अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे या फिर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन या फिर सोलह अप्रैल अठारह सौ चौवन में। तो आपको राइट आंसर बताना है। तो जो इसका राइट आंसर है वो है सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन, जो कि भारत में पहली बार रेल चली थी वो आपका था सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन। अगला क्वेश्चन में बात करें, अगला प्रश्न है आपका भारत में सर्वप्रथम रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी। तो भारत में जो सर्वप्रथम रेल सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को जो चली थी वो कहाँ से कहाँ तक, यानी किस स्टेशन से किस स्टेशन के बीच में चली थी बताना। दिल्ली से कोलकाता, दिल्ली से लखनऊ या फिर मुंबई से कल्याण या फिर मुंबई से थाने। तो इसका आंसर राइट होगा वो होगा मुंबई से थाने के बीच में जो पहले रेल थे वो चली थी कि इन स्टेशनों के बीच में। कितने कब चली थी, तो सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन को, याद रखना है आपको।
चलिए अगला प्रश्न की बात करें। अगला हम बात करें तो क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत में सर्वप्रथम रेल किसके शासनकाल में चली थी? तो आपको बताना है फर्स्ट नंबर में लॉर्ड माउंटबेटन, लॉर्ड मैकाले या फिर लॉर्ड डलहौजी या फिर आपका लॉर्ड स्वराज। जो इसका आंसर होगा वो होगा लॉर्ड डलहौजी की शासनकाल में जो प्रथम रेल चली थी। तो कब चली थी? 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन। आपको इतना याद रखना है, एक स्टूडेंट होने के नाते आपको इतना याद रखना है, जब भी कोई क्वेश्चन दिखे तो आप उसको पूरा डिटेल, यानी जो उसके बारे में जो चीज़ डिटेल पता है वो याद कर लें और रिवाइज कर लें। और कुछ भी ये हो तो आप कमेंट जरूर कर दें कि क्या इसके शासनकाल में चलाया गया था। तो जो फोर्थ थ्री नंबर का आंसर होगा लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में प्रथम रेल चली थी। तो चलिए अगला हम बात करना है, भारत में सर्वप्रथम रेल 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी में चली थी, तो उसका नाम क्या था? जो ट्रेन चली थी उसका क्या नाम था उस समय? तो एक number black beauty, B number आपका रेड लाइन, डेक्कन क्वीन या फिर फेरी क्वीन। तो इसका जो आंसर होगा राइट वो आपका ब्लैक ब्यूटी। जो फर्स्ट टाइम जो ट्रेन चली थी वो आपका 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को उसका नाम ब्लैक ब्यूटी था। तो किस स्टेशन से चली थी? मुंबई से थाने के बीच में चली थी। और मैं बता दूं मुंबई से थाने के बीच में जो चली थी वो कितने किलोमीटर का डिस्टेंस था? तो 34 किलोमीटर का डिस्टेंस। ये भी क्वेश्चन में अक्सर कभी रेलवे पूछ लेता है कि कितने किलोमीटर चला था, तो याद रखिएगा दिल्ली जो मुंबई से थाने के बीच में 34 किलोमीटर का डिस्टेंस और उतना ही डिस्टेंस इस रेलवे ने ब्लैक ब्यूटी नाम से जो तय किया था। अगला बात करें हम तो अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में सर्वप्रथम विद्युत रेल कब चली थी? तो भारत में सर्वप्रथम विद्युत रेल यानी बिजली से चलने वाली रेल कब चली थी? जो पहले आपका जो ब्लैक ब्यूटी था वो कोयले से इंजन वाली थी, अब की बार विद्युत इंजन वाली तो कब चली थी? ऑप्शन है आपका 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन, 30 जनवरी 1950 या फिर 3 फरवरी 1925 या फिर 3 फरवरी 1870। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका आप होगा 3 फरवरी 1925, यानी 3 फरवरी 1925 को आपका ट्रेन चली थी पहली बार विद्युत इंजन को लेकर। अगला क्वेश्चन आपका, भारत में सर्वप्रथम विद्युत रेल किसके बीच चली थी? तो विद्युत रेल आपका चली थी इसके मुंबई से थाने के बीच में, या फिर मुंबई वीटी से कुर्ला, या फिर मुंबई से दिल्ली, या फिर मुंबई से पुणे। तो इसका जो राइट आंसर आपका होगा मुंबई से वीटी से, यानी मुंबई वीटी जो आपका स्टेशन मेन स्टेशन में वो वीटी ही कहलाता है, से कुर्ला, यानी वीटी से कुर्ला के बीच में चली थी आपका पहली विद्युत ट्रेन। तो चलिए अगला हम बात कर रहे हैं, भारत में सर्वप्रथम विद्युत रेल 3 फरवरी 1925 ईस्वी में चली थी, तो उसका क्या नाम था? विद्युत रेल का जो पहली बार चली थी 1925 में 3 फरवरी, क्या नाम था उसका? तो ऑप्शन है black beauty, Deccan queen, fairy queen या फिर विवेक एक्सप्रेस। तो आपका जल्दी से बताना कमेंट करके कौन सा ट्रेन में चली थी। तो इस जगह इसका जो आंसर होगा वो होगा डेक्कन क्वीन, जो पहली बार विद्युत रेल चली थी इसका डेक्कन क्वीन नाम से चली थी। चलिए अगला क्वेश्चन बात करें हम।
अगला बात करें हम, भारतीय रेलवे एक्ट कब पारित किया गया? तो भारतीय रेलवे एक्ट जो पारित किया जाता, जो बिल लाया जाता संशोधन में, वो कब लाया गया, पारित किया गया? तो क्वेश्चन आपका ऑप्शन है 1890, 1980 ईस्वी में, 1891 ईस्वी में या फिर 1095 ईस्वी में। तो आपको बताना है जो इसका राइट आंसर होगा वो 1890 ईस्वी में जो पहली बार रेलवे एक्ट पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? भारतीय रेलवे बोर्ड जिस आरआरबी जिसको बोलते हैं आरआरबी रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की जो स्थापना है वो कब की गई थी, जिसके लेवल पे आपका जो वैकेंसी निकलता है। तो भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना की गई थी, ऑप्शन है आपका जनवरी 1901 में, फरवरी 1900 ईस्वी में, या फिर अगस्त 1883 में, या फिर मार्च 1905 में। तो इसका जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा मार्च 1905 ईस्वी में भारतीय रेलवे बोर्ड आरआरबी की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना किसके शासनकाल में की गई थी? ऑप्शन है Lord Macaulay, Lord Mountbatten, Lord Dalhousie, Lord Curzon. तो बताना आपको इसका राइट आंसर कमेंट में। जो इसका मेरे तरफ से राइट आंसर है वो लॉर्ड कर्जन के समय भारतीय रेलवे बोर्ड यानी आरआरबी की स्थापना की गई थी। अगला बात करें भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? राष्ट्रीयकरण भारतीय रेलवे का हुआ था तो आपका ए नंबर 1905, बी 1980, 1905 या फिर अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा 1950 ईस्वी में भारतीय रेलवे का राष्ट्रीयकरण हुआ था। दोस्तों इस जो जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ सारे वीवीआई यानी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप चाहे तो इसको नोट भी कर सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। ये क्वेश्चन अक्सर रेलवे में पूछे जाते हैं, जो कि आपको पता भी होना चाहिए एक रेलवे के एस्पिरेंट होने के नाते। तो चलिए अगला बात करते हैं, देश में सबसे पहले मेट्रो रेल कब चली थी? ऑप्शन आपका 24 अगस्त उन्नीस सौ चौरासी में, 24 सितंबर उन्नीस सौ चौरासी में, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी में या फिर 24 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में। आपको राइट आंसर ढूंढना है इसमें। तो जो आंसर होगा वो आपका है ऑप्शन नंबर सी, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में भारतीय देश में पहली बार मेट्रो रेल चली थी। अगला बात करें हम, देश में सबसे पहले मेट्रो रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी, यानी पूछा जाए तो कहाँ चली थी सबसे पहले, यही पूछा जाता है। तो सबसे पहले कहाँ चली थी? ऑप्शन दिल्ली, मुंबई, बंगलुरु या फिर कोलकाता। तो जिसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, कोलकाता में चली थी, जो दमदम से लेकर टॉलीगंज तक चली थी। दमदम आपका पता ही अभी हवाई अड्डा है वहाँ पे, बट वहाँ से आपका जो रेलवे स्टेशन है वही माना जाता है मेट्रो स्टेशन। तो दमदम से लेकर लिख लीजिएगा, दमदम से आपका टॉलीगंज तक चली थी, याद रहेगा आपको, इतना याद रखिएगा। अक्सर ये पूछा नहीं जाता कि कहाँ से कहाँ, ये जरूर पूछा जाता कि सबसे पहली रेल कहाँ चली थी और सबसे मेट्रो रेल पहली बार कब चली थी, इतना आपको याद रखना है।
तो दोस्तों ये रहा था आपका सेशन, उम्मीद है पूरा अच्छा लगा होगा। लाइक जरूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और कमेंट करके हमको बताना है कि इस सेशन आपको कैसा लगा, ताकि मैं और इस तरह का वीडियो जो इंपॉर्टेंट और रेलवे से संबंधित जो अक्सर एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए उसी तरह का मैं अक्सर क्वेश्चन लाता हूँ और यही सब क्वेश्चन मैं अभी भी लाया है जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में पूछा गया है। आपको ये पता होगा देश की सबसे पहले मेट्रो रेल ये जो हुआ था 2014 का RRB group D में सब पूछा गया क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन मैं अक्सर आपके लिए ला रहा हूं और उम्मीद है ये वीडियो अच्छा लगा, लाइक जरूर करें, शेयर करें और इसी तरह वीडियो पाने के लिए कमेंट करें नीचे कि सर इस तरह का वीडियो चाहिए तो मैं जरूर फिर से दोबारा से इस तरह का वीडियो बनाऊँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।